princess Aerea को गायब होकर अभी यही कुछ एक साल होने को आया था, बट किसी को भी खबर नहीं थी कि princess Aerea Balerion the Black Dread पर बैठकर कहां पर गई है। इसी में किंग्स लैंडिंग में एक बहुत ही सैड न्यूज आती है और ये न्यूज थी legendary Kingsguard William the Wasp के मरने की न्यूज। सो हमने पिछले चैप्टर में देखा था कि विलियम द वॉस्प यही कुछ 20 टारगेरियन सोल्जर्स को लेके एंडालोस के माउंटेन्स में एसोस में गए थे ताकि वो वहां पर कुछ इन्वेस्टिगेशन कर पाए कि क्या वहां पर बलेरियन द ब्लैक ड्रेड चला गया है। सो ये इन्वेस्टिगेशन करते करते विलियम द वॉस्प एंडालोस के माउंटेन्स में एक ऐसे रीजन में गलती से घुस जाते हैं जहां पर कुछ बहुत ही बेरहम माउंटेन पीपल का बसेरा था। एंडालोस के माउंटेन्स में बसे हुए कुछ एकदम ही खूंखार माउंटेन पीपल ने विलियम द वॉस्प और 20 टारगेरियन सोल्जर पे एकदम एम्बुश कर दिया। इस रेवन में बताए गए न्यूज के अनुसार विलियम द वॉस्प ने एकदम जाबाजी से वहां पे फाइट की थी। उन्होंने यहां तक कि कुछ 20 माउंटेन पीपल को अकेले ने मार दिया था, बट फिर भी माउंटेन पीपल कुछ बहुत ही ज्यादा थे और वो माउंटेन पीपल के कुछ लोग विलियम द वॉस्प पर हावी हो गए और वो वहां पर शहीद हो गए। तो अभी जहेरिस के लेजेंडरी किंग्सगार्ड में से एक किंग्सगार्ड मारा गया था, तो विलियम द वॉस्प के जगह पर tourney for the completion of dragon pit के चैंपियन सर लुकामोर स्ट्रॉन्ग को हायर किया गया। तो अभी ये लुकामोर स्ट्रॉन्ग जहेरिस के किंग्सगार्ड का नया मेंबर बना था। देन गाइस किंग्स लैंडिंग में और एक ऐसा ही इंसिडेंट हुआ था जब आयरन बैंक ऑफ ब्रावोस के कुछ ऑफिसर्स के साथ में किंग जहेरिस की मीटिंग हुई थी। किंग जहेरिस ने इस मीटिंग में आयरन बैंक ऑफ ब्रावोस के कुछ ऑफिसर्स को सीधा पूछा था कि क्या उन्हें एलिसा फारमान के बारे में कुछ पता है क्या। तो उसके रिप्लाई में आयरन बैंक ऑफ ब्रावोस के ऑफिसर्स ने जहेरिस को सीधा कह दिया कि why should we tell you that, तुम वेस्टेरोस के राजा जरूर हो बट तुम ब्रावोस पे रूल नहीं करते, हम आपको आयरन बैंक ऑफ ब्रावोस के सीक्रेट्स नहीं बता सकते। तो अगर आपको याद होगा तो इस आयरन बैंक ऑफ ब्रावोस में एलिसा फारमान यानी कि एलिस वेस्टहिल ने अपना अकाउंट खोला था और उसने ढेर सारा सोना वहां पर डिपॉजिट किया था। बट ये आयरन बैंक ऑफ ब्रावोस वाले लोग अपने यहाँ के अकाउंट होल्डर्स की इंफॉर्मेशन ऐसे ही किसी के साथ शेयर नहीं करते। मतलब आपको समझा होगा कि ये आयरन बैंक ऑफ ब्रावोस मतलब एक तरीके से Swiss bank of known world है। अगर किसी को भी अपने पैसे और सोना छुपाना हो तो ये आयरन बैंक ऑफ ब्रावोस सबसे बेस्ट जरिया होता है। वो बैंक मतलब एकदम सिक्योर होती है और वो अपने राज किसी को भी नहीं बताते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट साइड स्टोरीज रही थी और अब चलते हैं हम आज के सबसे इंपॉर्टेंट स्टोरी में। तो आयरन बैंक के ऑफिसर्स और किंग जहेरिस के मीटिंग के बाद में यही कुछ एक महीना गुजर जाता है और एक महीने के बाद में किंग्स लैंडिंग की घंटियां जोर जोर से अचानक से बजने लगती है। पूरे किंग्स लैंडिंग में अफरा तफरी मचती है। सभी लोग रस्तों पर यहां वहां भागने लगते हैं, छुपने लगते हैं, जोर जोर से चिल्लाने लगते हैं और किंग्स लैंडिंग की घंटियां कंटिन्यूअसली जोर जोर से बज रही थी। रेड कीप में ये पूरे शोर शराबे की चीखें सुनाई दे रही थी और किंग जहेरिस और क्वीन एलिसन एकदम घबराते हुए सुबह सुबह नींद में से उठ गए थे। ये समय यही कुछ सुबह का नौ बजे का समय था और इतना शोर सुन के सब लोग बहुत ही घबरा गए थे। आखिर हुआ तो क्या हुआ? Obviously Balerion the Black Dread was back. Huge Balerion the Black Dread ने पूरे किंग्स लैंडिंग की चक्कर काटनी शुरू की थी और उसकी मैसिव काली परछाई पूरे किंग्स लैंडिंग में यहां वहां पड़ने लगी थी। किसी को समझ में नहीं आ रहा था कि इतना ह्यूज बलेरियन आज यहां पे क्या कर बैठेगा। बलेरियन ऑलमोस्ट आधे घंटे तक किंग्स लैंडिंग के चक्कर मारता है और और इवेंचुअली वो मेगोर्स होल्ड फास्ट के इनर वार्ड में सीधा लैंड करता है। बलेरियन जैसे ही लैंड करता है तो उसके लंबे टेल पर से princess Aerea स्लाइड मार के उतरती है और वो एकदम जोर से चिल्लाती है, please please help me, please, I I never I never. वो आगे कुछ भी बोलने के पहले वो वहीं पे गिर जाती है। princess Aerea ने ये इतने जोर से चीखा था कि उसकी ये चीख सुनकर वहां पर मौजूद कुछ सोल्जर्स और स्क्वायर्स की तो पूरी रूह कांप उठी थी। वहीं पे कुछ स्क्वायर्स को newly hired Kingsguard sir Lucamore Strong भी ट्रेनिंग दे रहे थे, तो उन्होंने भी ये बलेरियन की लैंडिंग, उस पे से उतरने वाली princess Aerea, उसकी ये चीखे और चक्कर आके वहीं पे गिरना, ये सब कुछ उन्होंने अपने आंखों के सामने देखा। जैसे ही लुकामोर स्ट्रॉन्ग ने ये सब अपने आंखों से देखा तो वो भाग के Aerea के पास में जाते हैं और उसे अपने बाहों में उठाते हैं और वो क्विकली उसे ग्रैंड मास्टर बेनिफर के पास में लेके जाते हैं। तो अभी यहाँ पे सर लुकामोर स्ट्रॉन्ग की माने तो princess Aerea की आंखें एकदम लाल थी और एक आंख से तो थोड़ा सा खून भी टपक रहा था। Aerea की बॉडी इतनी गर्म हो चुकी थी कि सर लुकामोर का आर्मर पूरा गर्म होके उनकी अंदर स्किन जलने लग गई थी। किंग जहेरिस और क्वीन एलिसन भागकर मास्टर बेनिफर के कमरे के बाहर आते हैं, बट किंग्सगार्ड उन्हें मास्टर्स चेंबर्स के बाहर रोकते हैं क्योंकि सर लुकामोर स्ट्रॉन्ग के मुताबिक Aerea को कुछ ऐसी बीमारी हो सकती है जो कि राजा रानी को भी लग सकती है, तो उनका ऐसे मिस्टर बेनिफर के चेंबर में जाना अच्छा नहीं होगा। वहीं पर मिस्टर बेनिफर भी होते हैं और वो भी राजा रानी को कहते हैं, your grace, you don't want to see her like this. इतने में वहां पर सारे स्मॉल काउंसिल के मेंबर्स भी आते हैं, किसी को कुछ समझता ही नहीं कि हो क्या रहा है। सेप्टन बार्थ सुबह सुबह अपने सेप्ट में प्रार्थना करने गए थे, वो भी भाग के रेड कीप में आते हैं और इवेंचुअली सेप्टन बार्थ और मिस्टर बेनिफर उस चेंबर में अंदर जाते हैं और वो गर्म princess Aerea को लिटरली बर्फ के पानी में डालते हैं, बट वो बर्फ का पानी भी कुछ ही मिनटों में बॉईल होने लगता है। इतनी गर्म princess Aerea की बॉडी थी। साक्षात बलेरियन the black dread के ऐसे अचानक आने के वजह से रेड कीप के बाहर कुछ हजारों लोगों की भीड़ जम जाती है। सभी को बलेरियन the black dread का अभी बहुत डर था। किंग मेगोर के मरने के बाद में ऑलमोस्ट आठ सालों के बाद में बलेरियन ऐसे अचानक से किंग्स लैंडिंग में आया था और उसके वजह से सभी लोग बहुत घबरा गए थे। तो सेप्टन बार्थ और मिस्टर बेनिफर यही कुछ डेढ़ घंटा अंदर वहां पर चेंबर में थे, बट जब डेढ़ घंटे के बाद में दोनों बाहर आते हैं तब मिस्टर बेनिफर डिक्लेयर करते हैं कि princess Aerea मारी गई है। अब princess Aerea की मां रेना कहां पर है ये किसी को भी पता नहीं था। रेना तो अभी भी यहां वहां पूरे वेस्टेरोस में घूम रही थी ताकि वो अपने बेटी को ढूंढ सके। अभी उसकी बेटी की तो यहां पर सैड मौत हो चुकी थी और इसी न्यूज के रेवन पूरे वेस्टेरोस में अलग अलग लॉर्ड्स को भेजे जाते हैं ताकि किसी भी लॉर्ड के पास में अगर रेना जाती है तो उसे ये न्यूज पता चल सके। फिर इसके बाद में स्मॉल काउंसिल मीटिंग में मिस्टर बेनिफर सीधा कहते हैं कि हमें अगले दिन सुबह सुबह ही princess Aerea के अंतिम संस्कार करने चाहिए और फिर अगले ही दिन सुबह सुबह princess Aerea के अंतिम संस्कार होते हैं। सेप्टन बार्थ और ग्रैंड मास्टर बेनिफर ने दोनों ने मिलके उसके बॉडी को इस तरीके से लपेटा था कि उसकी शक्ल किसी को भी दिखाई ना दे। princess Aerea की शक्ल और उसके पूरे बॉडी के साथ में ऐसा कुछ हुआ था कि जो कोई भी ना देखे तो ही बेहतर होगा, ऐसा ही उनका डिसीजन रहा था। सो इवेंचुअली princess Aerea के डेड बॉडी को जहेरिस का वर्मिथोर और एलिसन का सिल्वर विंग अग्नि देता है और उसका अंतिम संस्कार उस दिन सुबह कंप्लीट होता है। उसी दिन राजा जहेरिस पूरे किंग्स लैंडिंग में और पूरे वेस्टरोस में सबको बताता है कि princess Aerea की मौत कुछ बहुत ही बुरे बुखार के वजह से हुई थी, उसकी मौत एक बहुत ही डेंजरस फीवर के वजह से हुई थी, ऐसे वो सब जगह पे अनाउंस करता है। बट आखिर princess Aerea के साथ में क्या हुआ, ये पूरे song of ice and fire के हिस्ट्री में one of the deadliest, most horrific और सबसे सैड डेथ रही थी। तो आखिर princess Aerea कैसी मरी, आखिर उसके साथ में क्या हुआ। princess Aerea की मौत इतनी दर्दनाक थी, इतनी सैड थी कि मिस्टर बेनिफर और सेप्टन बार्थ उन दोनों ने भी एग्जैक्टली princess Aerea के साथ में क्या हुआ ये राजा जहेरिस और रानी एलिसन को नहीं बताया। सेप्टन बार्थ ने अपने कुछ नोट्स में, अपने एक डायरी में princess Aerea के साथ में क्या हुआ ये सब अच्छे से लिख के रखा था। और हमारे fire and blood के राइटर आर्चमेस्टर ग्लिंडन ने इन्हीं कुछ सेप्टन बार्थ के राइटिंग्स को देखा, उसका स्टडी किया और उन सबको उन्होंने fire and blood में लिखा। सो सेप्टन बार्थ ने सबसे पहले तो अपने डायरी में ये लिखा था कि वो चाहते हैं कि फ्यूचर जनरेशंस को इस princess Aerea के मौत के बारे में पता चले। फ्यूचर जनरेशंस में सभी को पता होना चाहिए कि आखिर princess Aerea कितने दर्द में कैसे तड़प तड़प के मरी थी। सेप्टन बार्थ ने अपने डायरी के शुरुआत में ही लिखा था कि आगे वो जो कुछ भी बताने वाले हैं उस सभी चीजों को आगे सिटाडेल में भेज दिया जाए, ताकि आगे जो फ्यूचर में जो भी मिस्टर्स होंगे वो इस केस को अच्छे से पढ़ सके, इस केस को वो अच्छे से स्टडी कर सके और ऐसे कुछ प्रॉब्लम अगर फ्यूचर में आते हैं तो उसके लिए वो रेडी रह सके। तो दोस्तों मैं अभी इसके बाद में जो भी बताऊंगा उसके लिए एक हॉरर कंटेंट वार्निंग। अभी यहां से आगे का चैप्टर ऐसा होने वाला है जो कि थोड़ा सा डरावना हो सकता है। अभी मैं आपको जो कुछ भी बताऊंगा वो सेप्टन बार्थ ने अपने डायरी में, अपने जर्नल में अच्छे से नोट डाउन करके रखा है। तो अभी मैं जो भी कहूंगा वो सेप्टन बार्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से है। मैं हमेशा से ही पढ़ता आया कि द मदर अबाउ मर्सीफुल है और द फादर अबाउ सभी इंसानों को अच्छे से जज करता है। But there was neither mercy nor justice for our poor princess Aerea. सातों भगवानों ने किसी इंसान को इतना दर्द कैसे दिया? कहाँ थे वो सात भगवान जब हमारी प्रिंसेस तड़प रही थी? How can gods be so blind और so uncaring as to permit such horror? सभी सातों भगवान इतने कैसे अंधे हो गए थे कि ऐसी हॉरर मौत हमारे प्रिंसेस को मिली। princess Aerea को जो हुआ था वो सिर्फ फीवर नहीं था, वो बेचारी लिटरली अंदर से जल रही थी। उसकी स्किन पूरी तरीके से लाल थी और उसकी स्किन इतनी गर्म थी कि उसे टच करने पे ऐसा लगता था मानो बॉइलिंग ऑयल में सीधा हाथ डाल दिया हो। उसके बॉडी पे सब जगह पर अजीब से स्वेलिंग्स थे, कुछ अजीब से स्किन पे रैशेस थे। वो जो स्वेलिंग्स थे वो एक बबल के तरह बड़े होते और फिर छोटे होते, बड़े होते और फिर छोटे होते। ऐसा लगता था कि मानो ये स्किन नहीं बल्कि एक लावा हो।
हम जब उसके बॉडी को देख रहे थे तब ऐसा लग रहा था कि मानो उसके बॉडी के अंदर कुछ है। ऐसा लग रहा था कि मानो उसके बॉडी के अंदर से कुछ चीज बाहर आना चाहती है। princess Aerea वहां पर तड़प रही थी, वो चीख रही थी। She was begging for death. Princess Aerea ने मुझे सीधा कह दिया था कि slit my throat, kill me, I don't want to live. But मैं अपने प्रिंसेस को ऐसे ही कैसे मार सकता था? मेरे और बेनिफर के आंखों के सामने princess Aerea एक घंटे तक तड़प रही थी, वो लिटरली जल रही थी। मैंने और बेनिफर ने बहुत सारे एफर्ट्स किए, हमने उसे जो हो सके वो सारी दवाएं दी, बट वो सभी एफर्ट्स फेल हुए। ये कुछ ऐसी अजीब सी बीमारी थी जिसे ना कभी मैंने देखा था और ना ही कभी मिस्टर बेनिफर ने देखा था। जैसे जैसे वक्त गुजरता गया, princess Aerea के कानों से, नाक से, मुंह से लिटरली धुआं निकल रहा था। इवेंचुअली यही कुछ एक घंटे के बाद में जैसे अंडे क्रैक होते हैं वैसे ही princess Aerea की आंखें फट गई। वो टेबल पे हमारे सामने तड़प रही थी। तब जाके हम दोनों ने कैसे तो कोशिश करके उसे उठाया और उसे सीधा आइस कोल्ड वाटर में डाल दिया। और उसके बाद जो हमने देखा उसके लिए हे mother have mercy on us. ऐसे कुछ भयानक दिखने वाले वर्म्स जिनके फेसेस थे, ऐसे कुछ भयानक स्नेक्स जिनके हाथ थे, और ऐसे कुछ अजीबो-गरीब कीड़े कि उनका मैं कुछ एक्सप्लेनेशन आगे दे ही ना सकूं। ऐसे कुछ भयानक चीजें हमें दिखाई दी। ये सभी अजीबो-गरीब कीड़े वैसे तो हाथों की उंगलियां जितनी होती है उतने ही साइज के थे, बट एक बहुत बड़ा अच्छा खासा तीन फीट का अजीब सा सांप princess Aerea के बॉडी में से बाहर निकले। और वो सिर्फ बाहर नहीं निकले थे, ये सभी अजीबो गरीब प्राणी चिल्ला रहे थे because they were creatures of heat and fire. उन्हें वो ठंडा पानी बिल्कुल पसंद नहीं आया। जैसे ही हमने princess Aerea की बॉडी उस कोल्ड वाटर बाथ टब में डाल दी, princess Aerea तो वही के वही मारी गई थी। उसके बॉडी को चीर फाड़ के उसके बॉडी में से ये कुछ भयानक अजीबो गरीब कीड़े बाहर निकले थे और वो सभी गंदे कीड़े आइस कोल्ड वाटर में हमारे सामने तड़प तड़प कर चीखते चीखते मर गए। हे वॉरियर अबाउ, सभी की तुम रक्षा करना, किसी को भी ऐसी बुरी मौत कभी मत देना। तो लॉर्ड्स एंड लेडीज, इसी के साथ साथ सेप्टन बार्थ के जर्नल के नोट्स खत्म होते हैं। तो हमने जाना कि princess Aerea की कुछ बहुत ही हॉरिबल मौत हुई थी। princess Aerea के अंतिम संस्कार के बाद में बस दो दिनों के बाद में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्मॉल काउंसिल मीटिंग रखी गई थी।
जिसमें डिस्कशन हुआ कि आखिर प्रिंसेस एरिया के साथ में क्या हुआ था। अभी जैसे कि मैंने पहले कहा कि सेप्टन बार्थ और मिस्टर बेनिफर ने एक दूसरे को वादा किया था कि वो किंग जहेरिस और क्वीन एलिसन को प्रिंसेस एरिया के मौत के सच्चाई के बारे में नहीं बताएंगे। वो बस इतना ही बताएंगे कि उसे बहुत तेज फीवर हुआ था और वो तड़प तड़प के मरी। That's it, that's what they told entire small council. But फिर भी आखिर प्रिंसेस एरिया को वो हेवी फीवर कैसा हुआ होगा, इसको लेके ये स्मॉल काउंसिल की मीटिंग हुई। आखिर बलेरियन पे बैठ के प्रिंसेस एरिया ऐसे कौन से डेंजरस लोकेशन पर गई थी जिसके वजह से प्रिंसेस एरिया को ऐसा हाई फीवर हुआ था। तो मीटिंग के शुरुआत में सेप्टन बार्थ सभी को कहते हैं कि योर ग्रेस, हमने हमेशा सोचा कि प्रिंसेस एरिया ने बलेरियन द ब्लैक ड्रेड को चुनने के बाद में वो आखिर उसे लेके कहां पर गई होगी, बट असली सवाल के बारे में हमने ज्यादा कभी सोचा नहीं कि आखिर Balerion the Black Dread princess Aerea को कहां ले जा सकता है। सेप्टन बार्थ की ये बात सुनकर सभी चौंक जाते हैं। वहां पर सेप्टन बार्थ आगे अपना स्पीच देने लगते हैं। वो कहते हैं कि बलेरियन द ब्लैक ड्रेड पूरे वेस्टेरोस का ओल्डेस्ट ड्रैगन है। बलेरियन का जन्म यहां पर वेस्टेरोस में नहीं हुआ था। बलेरियन ने अपना बचपन एक्चुअली वलेरिया में बिफोर द डूम गुजारा था और इसीलिए मेरे थियरी के अनुसार मे बी बलेरियन द ब्लैक ड्रेड को अपने घर की याद आई थी और वो वहीं पे चला गया। मेरा बस इतना ही कहना है कि प्रिंसेस एरिया जब बलेरियन पे बैठी तभी बलेरियन को अपने बचपन की, अपने वलेरिया की जरूर याद आई और इसीलिए वो सीधा रुइंस ऑफ वलेरिया में एरिया के साथ में गया होगा। अभी प्रिंसेस एरिया और बलेरियन वहां पर कैसे जिंदा रहे, वो एक साल तक उन्होंने वहां पर क्या कहा, इसके रिलेटेड तो मैं कुछ कह नहीं सकता, बट अगर सर्वाइवल के लिए प्रिंसेस एरिया ने उस रुइंस ऑफ वलेरिया के कुछ चीजों को खाया होगा तो उसी का नतीजा मतलब ये प्रिंसेस एरिया की मौत रह सकती है। सेप्टन बार्थ के इस स्पीच के बाद में इवन मिस्टर बेनिफर ने भी कहा कि वलेरियंस ब्लड मैजिक और कुछ अलग-अलग किस्म की बहुत ही काली जादू वहां पे करते थे और इसीलिए हम कहते हैं कि वलेरिया कर्स्ड हुआ और उसकी इवेंचुअली तबाही हुई। पूरे नोन वर्ल्ड में सब जगह पे कहते हैं कि रुइंस ऑफ वलेरिया में से बिल्कुल भी मत जाओ, जो भी रुइंस ऑफ वलेरिया में जाता है वो लौट के वापस कभी नहीं आता, और अगर वो वापस आता भी है तो उसकी हालत जो प्रिंसेस एरिया के साथ में हुआ वैसे ही होती है, क्योंकि वहां पर आज भी डार्क मैजिक के कुछ रेमनेंट्स एग्जिस्ट करते हैं। प्रिंसेस एरिया के साथ में जो कुछ भी भयानक चीजें हुई वो पूरे दुनिया में किसी को भी कभी भी ना हो, Your grace my lords, मैं तो अभी आखिर में बस इतना ही कहूंगा कि इस दुनिया के कुछ दरवाजे बंद रहे तो ही अच्छा होता है, क्योंकि उन दरवाजों के आर पार सिर्फ और सिर्फ दर्द होता है और इन दरवाजों को नहीं खोलना ही अच्छा होता है। बट princess Aerea ने ऐसे ही एक दरवाजे को खोल दिया और वो जब बाहर आई तब उसकी मौत पक्की थी। ऐसा कह के सेप्टन बार्थ वहां पर बैठ जाते हैं। बट सेप्टन बार्थ कभी भी princess Aerea के साथ में जो भी हादसा हुआ था उसे वो कभी भी भूल नहीं सकते। कहते हैं कि princess Aerea के मरने के बाद में अगले यही कुछ पाँच छह महीने सेप्टन बार्थ सो नहीं पाए थे, क्योंकि उनके सपनों में वो चीखने वाले अजीबोगरीब कीड़े आते और princess Aerea की चीखें सुनाई देती। सो इन सभी नाइटमेयर से पीछा छुड़ाने के लिए सेप्टन बार्थ ने एक अजीब से चीज के बारे में सोचा। सेप्टन बार्थ ने डिसाइड किया कि वो दुनिया के सभी अजीबोगरीब प्राणियों पे रिसर्च करेंगे और एकदम इन डेप्थ अच्छा बुक लिखेंगे। तो इसी के साथ साथ सेप्टन बार्थ ने अपने और एक लेजेंडरी बुक पे काम करना शुरू कर दिया और इसी कंट्रोवर्शियल बुक का नाम रखा गया था Dragons, Worms and Wyverns, their unnatural history. So guys, सही में ये सेप्टन बार्थ मतलब वेस्टेरोस के इतिहास का इजीली ग्रेटेस्ट फिलोसोफर, राइटर और एक साइंटिस्ट रहा था। सेप्टन बार्थ जैसे जैसे स्मॉल काउंसिल में अपनी स्पीच दे रहे थे, वैसे वैसे दूसरे तरफ queen Alysanne small council meeting में ही वापस रोने लग गई थी, क्योंकि उसे मन ही मन में बहुत ही गिल्टी फील हो रहा था कि उसे जब मौका मिला था तब वो princess Aerea को किंग्स लैंडिंग में नहीं ले आ पाई। तो लॉर्ड्स एंड लेडीज, ये था fire and blood बुक का one of the most darkest और बहुत ही एक डिस्टर्बिंग चैप्टर। इस चैप्टर में हमने देखा कि कैसे princess Aerea ने थोड़ा सा गुस्से में क्यों ना हो, उसने बलेरियन द ब्लैक ड्रेड को सीधा राइड किया था, उसमें वो सक्सेसफुल हुई, बट उस सक्सेस के वजह से princess Aerea को एक पूरे वेस्टेरोस के इतिहास की, पूरे टारगेरियन परिवार के इतिहास की एक बहुत ही भयानक मौत मिली। तो अभी उसके मौत के बाद में आखिर क्या हुआ, उसके मौत के आगे क्या रिपरकशंस हुए, वो सब हम जानेंगे अगले चैप्टर में। Until then, bye and take care.